चैट जीपीटी और गूगल का बार्ड आजकल काफ़ी चर्चा में है, आखिर क्यों? क्योंकि ये दोनों artificial intelligence है, मतलब AI. तो आज हम जानेंगे artificial intelligence के बारे में कि artificial intelligence आखिर चीज़ क्या होती है, और ये दिए गए पांच टॉपिकों को हम कवर करेंगे। AI artificial intelligence से पहले हम देखेंगे कि इंटेलिजेंस होता क्या है। Intelligence is the ability to learn, understand and apply knowledge and skill to solve problem and adapt to new situation. मतलब इसका मतलब है कि इंटेलिजेंस का मतलब होता है एबिलिटी टू लर्न, कई चीज़ सीखना और उसे समझना और समय आने पर प्रॉब्लम को सॉल्व करना और जो गलती रह गई उसको न्यू सिचुएशन के अकॉर्डिंग अडेप्ट करते जाना। तो अब देखते हैं हम artificial intelligence. Artificial intelligence का मतलब होता है कि डेवलपमेंट ऑफ मशीन, यानी जैसे इंटेलिजेंस बुद्धि होती है उसको मशीनों को दे देना, यानी मशीनों में एक ऐसी कैपेबिलिटी डाल देना जो कि सोच सके, रीजनिंग कर सके, सीख सके और अपने आप ही डिसीजन बना सके लाइक ह्यूमन। हम मशीनों को ऐसे तरह प्रोग्राम कर सकते हैं जिससे कि वो ऐसे टास्क परफॉर्म कर पाए जो कि ह्यूमन के लिए रिक्वायर्ड होती है इंटेलिजेंसी में, यानी एक आर्टिफिशियल बुद्धि जो कि ह्यूमन द्वारा दी गई है। अब देखते हैं ये काम कैसे करता है। तो artificial intelligence जो है, जो AI है, वो इन छह टॉपिकों के बदौलत ही काम करती है। फर्स्ट है इसमें मशीन लर्निंग। अच्छा, मशीन लर्निंग का मतलब होता है कि बहुत सारे डेटा को हम मशीन में फीड कर देना और मशीन उसमें पैटर्न ढूंढती है, एनालाइज करती है पास्ट डेटा को कि उसमें क्या-क्या सिमिलैरिटीज़ हैं और उसमें एक पैटर्न ढूंढ के वो नए डिसीजन बनाती है कि अगर पास्ट में ये हुआ तो फ्यूचर में ये हो सकता है। नेक्स्ट हमारा डीप लर्निंग। डीप लर्निंग भी मशीन लर्निंग की एक टेक्निक होती है जो मशीन को ये सिखाने में मदद करती है कि आगे प्रेडिक्शन क्या हो सकती है। नेक्स्ट हमारा न्यूरल नेटवर्क। न्यूरल नेटवर्क जैसे ह्यूमन ब्रेन में न्यूरल सेल्स होते हैं जिससे कि ह्यूमन ब्रेन काम करता है, वैसे ही न्यूरल नेटवर्क मशीन को भी दिए जाते हैं, यानी मल्टीपल सीरीज ऑफ एल्गोरिथम होते हैं जो कि ये डिसाइड करते हैं कि जो प्रीवियस डेटा है उसके बीच क्या रिलेशनशिप है। जैसे एक ह्यूमन ब्रेन करता है किसी भी चीज़ में रिलेशनशिप यानी पैटर्न ढूंढना। अगला हमारा नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। इसका मतलब होता है कि मशीनों का पढ़ना, सीखना और लैंग्वेज को इंटरप्रेट करना, यानी उसको अपनी भाषा में बदलना। तो कितनी अच्छी तरीके से वो ह्यूमन की तरह समझ पा रहे हैं और लिख पा रहे हैं और पढ़ पा रहे हैं चीज़ों को, इसे कहते हैं नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, यानी ह्यूमन की तरह नेचुरल लैंग्वेज में चीज़ों को प्रोसेस कर पाना। अगला हमारे computer vision. Computer vision algorithm बनाया होता है इमेज को अंडरस्टैंड करने के लिए, यानी ये इमेज को स्टडी करने का काम करता है जो कि डिसाइड करता है कि इमेज में क्या-क्या चीज़ें हैं और कैसे उनमें आगे का डिसीजन बनाना है। यानी प्रीवियस जो उसमें ऑब्जर्वेशन दी गई है, प्रीवियस जो उसमें डेटा फीड किया गया इमेज के अकॉर्डिंग, वो उसके अकॉर्डिंग ही आगे डिसाइड करता है कि प्रीवियस इमेज से क्या हम आगे पैटर्न बना सकते हैं। और नेक्स्ट हमारे कॉग्निटिव कंप्यूटिंग। जो कंप्यूटर दिमाग है वो ह्यूमन ब्रेन को कॉपी करने की कोशिश करता है। कैसे? वो कोशिश करता है टेक्स्ट में, यानी किस प्रकार ह्यूमन की तरह वो लिख पाए, कैसे वो बोल पाए, कैसे वो इमेजों को आगे प्रेडिक्ट कर पाए और कैसे ऑब्जेक्ट को सेंस कर पाए। ये उसका डायग्राम है। फर्स्ट हम क्या करते हैं कि एक लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को लेते हैं, जिसमें हम स्पीच हो गया, यानी ऑडियो के फॉर्म में हो गया, चाहे वो टेक्स्ट के फॉर्म में हो गया, इमेज के फॉर्म में, कॉन्टेक्स्ट या फिर इन सब के फॉर्म में हो गया, और वो हम डेटा इनपुट कराते हैं मशीन को। उसके बाद उसे ट्रेन करते हैं, डेटा प्रोसेसिंग होती है एल्गोरिथम और रूल के अकॉर्डिंग, तो वो इंटरप्रेट करता है और आगे प्रेडिक्शन करता है कि ये ये हो सकता है। उसके बाद वो आउटकम देखता है, इसमें वो सक्सेस होगा या फिर फेलियर होगा। अगर वो सक्सेस हुआ तो ठीक है, वरना अगर फेलियर हुआ तो फिर वो एनालाइज करेगा कि क्या उसमें कमी रह गई थी और डिस्कवर करेगा नई चीज़ों को जो उसने गलती करी थी, एंड then feedback में वो दोबारा से सीखेगा चीज़ों को। और उसके बाद एडजस्टमेंट में वो डेटा को नई नए एल्गोरिथम लगा के आउटकम में एक नया सेट ऑफ रूल बनाएगा, जिससे कि वो नए आउटकम इससे भी अच्छे तरीके से प्रेडिक्ट कर पाए और नई नई चीज़ सीखे। फिर से वो दोबारा से उसको नई वाली चीज़ों को जो भी हम उसे सिखाते हैं उसको फिर से डेटा इनपुट लेता है और फिर से प्रोसेसिंग करके आउटपुट दे देता है। अब हम देखते हैं कि AI कितने टाइप के होते हैं। AI मेनली तीन टाइप के होते हैं, A N I, A G I and A S I. A N I मतलब artificial narrow intelligence, A G I यानी artificial general intelligence and A S I मतलब artificial super intelligence. Artificial narrow intelligence जो कि 1946 में पहली बार आर्टिफिशियल न्यूरॉन का इवोल्यूशन हुआ था, मतलब ह्यूमन ब्रेन में जैसे न्यूरॉन्स होते हैं वैसे ही उन्होंने ये सोचा कि कैसे हम मशीन्स को भी दिमाग दे पाए, तो उन्होंने फर्स्ट बार न्यूरॉन की बात करी थी, यानी आर्टिफिशियल न्यूरॉन की बात करी थी कि हम मशीन को अगर दिमाग दें तो उसके लिए भी आर्टिफिशियल न्यूरॉन की ज़रूरत होगी, जिसे कि आज न्यूरल नेटवर्क के नाम से जानते हैं। 1956 में ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट जिनमें थे जॉन मैकार्थी, इन्होंने जो artificial intelligence वर्ड है इसको पहली बार यूज़ करा था। जो ये है ए एन आई, इसको वीक AI के नाम से भी जानते हैं। क्यों? क्योंकि ये फर्स्ट फेज था AI का, जिसे कि सिर्फ बेसिक टास्क के लिए ही प्रोग्राम किया गया था, जो कि एक नॉर्मल टास्क ही परफॉर्म कर पाता था जो उसमें प्रोग्राम किए गए हैं। उसके बाद आता है हमारा artificial general intelligence. Artificial general intelligence एक स्ट्रॉन्ग इंटेलिजेंस होती है, जैसे कि एग्जांपल है इसका 1969 में शार्की एक AI था जो कि इसमें एबिलिटी थी लर्न करने की और नई चीज़ों को अडेप्ट करने की ह्यूमन की तरह। 1997 में पहला ऐसा कंप्यूटर बनाया जिसने कि एक चेस चैंपियन को बीट कर दिया था। और ये जो जनरल इंटेलिजेंस है, ये स्ट्रॉन्ग इंटेलिजेंस, ये अभी भी काम करती है, जो कि ह्यूमन की तरह सोच पाती है और अकॉर्डिंगली डिसीजन ले पाती है। और जो लास्ट हमारा वो है आर्टिफिशियल सुपर इंटेलिजेंस। ये आर्टिफिशियल सुपर इंटेलिजेंस जो है ए एस आई, यानी ये अभी तो एग्जिस्ट नहीं करता, पर ये एक थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट है। इसका मतलब है कि कुछ ऐसी इंटेलिजेंस, कुछ ऐसी artificial intelligence जिसमें कि एबिलिटी होगी सोचने की और रीजन करने की, जो कि बियॉन्ड द ह्यूमन कैपेबिलिटीज, यानी ह्यूमन से भी ज़्यादा ये आगे पहुंच जाएगा। ये होती है सुपर इंटेलिजेंस। अब इसके फ़ायदे देखें तो फ़ायदे क्या हैं artificial intelligence के? कुछ फ़ायदे हैं, जैसे कि इंक्रीज एफिशिएंसी, क्योंकि ये मशीन है तो ये गलती कम करेगा और ये जल्दी से जल्दी काम को पूरा कर पाएगा, इम्प्रूव्ड एक्यूरेसी, इसका यही फ़ायदा है कि ये मशीन होने के साथ साथ ही इसमें इम्प्रूव कर सकते हैं हम एक्यूरेसी को, क्योंकि ये अपनी पुरानी गलतियों से सीखता है और फिर नए नए पैटर्न बना के दोबारा से उसको इम्प्लीमेंट करता है। कॉस्ट रिडक्शन, क्योंकि इसमें ह्यूमन की तरह खर्चा नहीं होता, इसमें कॉस्ट रिडक्शन यानी बस इसमें मशीनरी चाहिए और एक बार मशीनरी लगा दी तो काफ़ी टाइम तक उसे चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। सेफर वर्किंग एनवायरनमेंट, यानी जो AI होता है ये ऐसे जगह पे भी काम कर सकता है जहाँ ह्यूमन नहीं पहुँच सकता, डेंजरस जगहों पे, जैसे कि जहाँ पे बमबारी हो रही हो या फिर जहाँ ह्यूमन कैपेबिलिटीज़ नहीं पहुँच सकती, वहाँ भी AI आराम से काम कर सकता है। जहाँ इसके फ़ायदे हैं वहीं कहीं नुकसान भी है, जैसे कि बाइज एंड डिस्क्रिमिनेशन, मतलब कि AI जो सीखता है वो वही सीखता है जो हम उसे सिखा रहे हैं, यानी इनपुट डेटा के अकॉर्डिंगली। और अगर ह्यूमन से इंटरेक्ट करते हुए ह्यूमन ने उसको फॉल्स इन्फॉर्मेशन यानी मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन दे दी तो वो किसी के प्रति बाइस हो सकता है। job displacement मतलब जॉब छीन लेना। कई लोग ये मानते हैं कि AI जॉब ले लेगी, तो इसका सिंपल सा आंसर है हाँ भी और नहीं भी। तो AI सिर्फ उन्हीं लोगों की जॉब लेगी जो कि रिपीटेटिव काम करते हैं, क्योंकि AI जो होता है वो एक मशीन होती है और मशीन को डिज़ाइन इस प्रकार से करा होता है कि वो रिपीटेटिव काम जो है उसको कर पाए, वो भी बिना बोरियत के। ऐसे काम जैसे कि इंसान बोर हो जाता है पर उससे मशीन बोर नहीं हो पाती, वो काम AI छीन ले जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी कंसर्न, क्योंकि AI अपने आप ही सोच पाता है तो अगर उसे इंटरनेट से कनेक्टेड कर दिया जाए तो वो यहाँ वहाँ से चारों तरफ से इंफॉर्मेशन लेके और काफ़ी स्ट्रॉन्ग बन सकता है, और इसका अगर कोई हैक कर ले तो इससे प्राइवेसी इशू भी बढ़ जाते हैं। और क्या नुकसान हो सकता है? इससे नुकसान हो सकता है पोटेंशियल ऑफ मिसयूज, यानी जैसे ये भी बताया मैंने कि कोई अगर हैक कर ले, उसे इतनी सारी इन्फॉर्मेशन किसी AI के पास है और उसे अगर कोई हैक कर ले तो वो उसका मिसयूज़ कर सकता है, जैसे कि वेपन बनाने में या फिर जैसे कि AI को किसी दूसरे ह्यूमन के प्रति गलत इस्तेमाल करा जा सकता है। तो रियल वर्ल्ड एप्लीकेशंस क्या है? अगर हम AI के रियल वर्ल्ड एप्लीकेशन देखें तो बहुत सारे हैं, फ़ायदे तो इसके बहुत सारे हैं, नुकसान बहुत कम है। तो पहला इसका है ऑटोनॉमस व्हीकल्स, मतलब कि कंपनीज लाइक टेस्ला और वेमो, ऊबर, ये बहुत सारी कंपनीज हैं जो कि सेल्फ ड्राइविंग कार बना रही है। तो इसमें भी AI का काफ़ी अच्छा खासा इस्तेमाल हो रहा है, जो कि ये डिसीजन लेता है कि हमें रियल टाइम में डेटा क्या होगा, कैसे हम उसे गाड़ियों को बिना ड्राइवर के चला पाएंगे और पूरे नियमों का पालन करेंगे। ह्यूमन की तरह बिना थके ये काम कर सकती है, इसलिए हम AI का इस्तेमाल करते हैं सेल्फ ड्राइविंग कारों में। और क्योंकि AI एक मशीन है तो ये काफ़ी एक्यूरेट रिजल्ट भी देता है। नेक्स्ट है इसका पर्सनलाइज रिकमेंडेशन। तो हम देखते हैं कि अमेज़ॉन, नेटफ्लिक्स और यूट्यूब जैसी कई साइट्स होती हैं जिसमें हम अमेज़ॉन में हम शॉपिंग करते हैं तो उसके नीचे ही वो हमें रिकमेंडेशन में दिखा देता है कि अब आपको ये लेना चाहिए। या फिर नेटफ्लिक्स और यूट्यूब है, उसमें हम जो वीडियोस देखते हैं उसके रिकमेंडेशन हम नीचे देखते हैं कि इसकी जैसी अगर वीडियो आपको देखनी है तो ये आप देख सकते हैं, बेस्ड ऑन हमारी ब्राउज़र हिस्ट्री पे, जो हम पहले ब्राउज़र कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग वो हमें और दिखाता है कि सेम सेम आप ऐसी तरह और भी देख सकते हैं। AI का बढ़िया सा इस्तेमाल हम कर सकते हैं फ्रॉड डिटेक्शन में। जैसे कि बैंक और क्रेडिट कार्ड की जो कंपनीज होती है वो AI का इस्तेमाल करती है फ्रॉड को पकड़ने में, जिससे कि फॉल्स ट्रांजेक्शन ना हो और कस्टमर का बिहेवियर क्या है। अगर वो जो क्रेडिट कार्ड ओनर है वो हमारा बार बार टाइम पे पे कर देता है लोन, तो उसको और रिकमेंडेशन देनी चाहिए। ये सब काम हम AI से करवाते हैं। लैंग्वेज ट्रांसलेशन, जैसे कि हमारे पास गूगल ट्रांसलेटर होता है, माइक्रोसॉफ्ट का एक ट्रांसलेशन आता है, तो उसका इस्तेमाल करते हैं हम किसमें, ट्रांसलेशन करने में। यानी एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज में जो ट्रांसलेशन करा जाता है वो नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग को इस्तेमाल करके हम आसानी से कर सकते हैं ह्यूमन की तरह, यानी ये ना लगे कि मशीन ट्रांसलेट कर रहा है उससे। और इससे इंटर लैंग्वेज कम्युनिकेशन में काफ़ी हेल्प होती है, यानी जो इंग्लिश जानता है और कोई फ्रेंच नहीं जानता तो वो इंग्लिश को इन सॉफ्टवेयर की मदद से फ्रेंच में कन्वर्ट कर सकता है। और वर्चुअल असिस्टेंट की तरह भी हम AI का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि हमारे पास है अमेज़न का अलेक्सा है, एप्पल का सीरी है, गूगल का भी असिस्टेंट आता है। तो ये सब क्या है, ये सब भी AI है, एक असिस्टेंट की तरह काम करते हैं और ये जितना हो सके ह्यूमन रहने की कोशिश करते हैं। अब देखते हैं हम AI का फ्यूचर क्या है। AI का फ्यूचर यानी AI हम फ्यूचर में और क्या क्या कर सकते हैं। AI से हम इम्प्रूव्ड healthcare, यानी जो healthcare में गलतियाँ होती है, कोई प्रेडिक्शन करना है कि किस एरिया में किस बीमारी से कितने परेशान लोग हैं, और कई ऐसी बीमारियों का तोड़ निकाल सकते हैं हम जो कि ह्यूमन को करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। जैसे कि एक बार एक न्यूज़ आई थी कि गूगल के AI ने जो प्रोटीन का स्ट्रक्चर होता है वो कई मिलियंस ऑफ प्रोटीन का स्ट्रक्चर कुछ ही घंटों में तैयार कर दिया था, जो कि एक इंसान को बनाने में काफ़ी साल लग जाते हैं। इंक्रीज ऑटोमेशन यानी मशीनरी, मशीनरी से जो कार्स बनती है या फिर कोई भी प्रोडक्ट बनाना है तो हम उसे रोबोट में फीड कर देते हैं इंस्ट्रक्शन और वो उसमें इस्तेमाल करते हैं AI का, जिससे कि वो ऐसी चीज़ें बार बार बनाते रहे, वो भी बिना किसी बोरियत के। एनहेंस पर्सनलाइजेशन, क्योंकि AI के पास बहुत सारा डेटा है तो वो पर्सनल किसी पर्टिकुलर इंसान को पर्सनली रिकमेंडेशन दे सकता है, यानी पर्सनलाइज चीज़ें उसको रिकमेंड कर सकता है। तो इस चीज़ें में भी AI का काफ़ी इस्तेमाल करा जाता है। जैसे कि यूट्यूब में भी होता है कि जैसे हमने वीडियो देखी है तो उसके अकॉर्डिंग और हमें रिकमेंड करता है। तो अब ये सिर्फ ऑनलाइन तक ही सीमित है, पर अगर हम इसे सोचो कि अगर हम इसे पर्सनल लाइफ में भी ले आए, यानी यानी हम अगर AI को पूछे, हमारे पास कोई AI है पर्सनल, और हम उससे पूछे कि हमें आज कौन से कपड़े पहनने चाहिए, हम डेट पे जा रहे हैं, तो ये सब AI आसानी से बता देगा, क्योंकि हम उसके पास हमारा बहुत सारा डेटा है और उसके पास ये सभी डेटा है कि हम कैसे दिख, हमारी हाइट क्या है, हमारा कलर क्या है और हमें कौन सी चीज़ पसंद है, इसके अकॉर्डिंग हम वो पर्सनलाइज तरीके से एनहेंस कर सकता है। बेटर ट्रांसपोर्टेशन, यानी जैसे सेल्फ ड्राइविंग कार थी वैसे ही हम सेल्फ ड्राइविंग ट्रक्स बना सकते हैं, व्हीकल बना सकते हैं सेल्फ ड्राइविंग, और उनमें कई ऐसे AI के फीचर्स डाल सकते हैं जो कि ये प्रेडिक्ट कर सकता है कि अभी जो वेदर है उसके अकॉर्डिंग हमें गाड़ी चलानी चाहिए या नहीं चलानी चाहिए, और अगर चलानी चाहिए तो AI को चलानी चाहिए और ऐसे ही बहुत सारे जो कस्टमाइजेशन है वो AI से हो सकते हैं ट्रांसपोर्टेशन में। नेक्स्ट है advance in science and technology, यानी साइंस में जो खोजें हो रही है वो ह्यूमन अगर अकेला करे, यानी ह्यूमन बिना टेक्नोलॉजी की मदद ना ले तो वो काफ़ी स्लो हो जाती है और काफ़ी टाइम इनएक्यूरेट भी होती है, क्योंकि ह्यूमन से एरर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। वहीं जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल अगर करेगा वो AI का इस्तेमाल करेगा तो उसमें जो एक्यूरेसी है और स्पीड है वो काफ़ी इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि मशीनरी काफ़ी थकती नहीं है, बस उन्हें कंप्यूटेशन पावर चाहिए होती है जिससे कि वो अपना काम कर सके। तो हम ये AI सीख कहाँ सकते हैं? नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका पूरा रोड मैप है कि कैसे हम AI सीख सकते हैं और कैसे एक AI साइंटिस्ट या इंजीनियर बन सकते हैं, तो चेक करो डिस्क्रिप्शन में। तो अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे जाके कमेंट में बताओ कि क्या क्वेश्चन है, और तो मैं पूरी कोशिश करूँगा उसकी जवाब देने की। फिलहाल के लिए इतना ही, बाय बाय।